हाँ जी, तो आज के आपके current affair 16 December 2022 के सबसे पहला करंट अफेयर है फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम के बारे। तो आपकी एक नई गवर्नमेंट की तरफ से ऐप लॉन्च करने की ट्राई की जा रही है, डिजी यात्रा। बेसिकली ये एक ऐप अभी इसमें ग्लिचेस आ रहे हैं और इसमें कुछ सिक्योरिटी को लेके इश्यूज हैं। डिजी यात्रा एक ऐसा ऐप होने वाली है जो भी इंडिया मतलब फॉरेनर्स इंडिया में आ रहे हैं, अगर वो अपना प्री जैसे सारे के सारे चेक इन सब कुछ करवाना चाहते हैं ताकि सिक्योरिटी और उसमें टाइम उनका कम लगे, तो वो फेशियल रिकॉग्निशन इस ऐप के अंदर फीचर है। तो इसके अंदर क्योंकि ऑब्वियसली उनके पासपोर्ट की डिटेल और उसके बाद जो उनका अपना फेस उन्होंने स्कैन किया, तो यहाँ से ही वेरीफाई कर सकता है कि क्या ये सेम पर्सन ही है या नहीं है। ठीक है, तो ये इस ऐप के बारे ये ऐप एक ट्रैवल में एक माइलस्टोन के तौर पे साबित होगी। ठीक है, अब यहाँ पे जो अगली चीज आती है वो ये आती है कि देखो जो ये टेक्नोलॉजी होती है फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी, ये काम कैसे करती है, फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी होती क्या है। देखो बहुत सारे फोन्स, बहुत सारी कंपनीज अपने फोन में फोन अनलॉक भी जैसे फेशियल रिकॉग्निशन से देती है। इसके अलावा गवर्नमेंट्स आपकी सीसीटीवीज को भी फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी के लिए यूज कर सकती हैं, ताकि लेट्स सपोज कहीं पे कोई दंगे हुए हैं, कुछ हुआ है, वहां पे जितने भी आरोपी हैं उन्हें आइडेंटिफाई करना है तो वो फेशियल रिकॉग्निशन से कर सकें। तो ये फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी अपने आप में काम कैसे करती है? देखो होता क्या है, जो भी हमारा फेस है, ठीक है, ये हमारे फेस का एक डिजिटल मैप बनाता है। जब आपका कैमरा आपका फेस स्कैन करता है तो बेसिकली वो एक तरह से एक डिजिटल मैप क्रिएट करता है। क्योंकि होता क्या है, देखो सबकी आंखों की शेप अलग अलग है, ठीक है, नाक की शेप अलग अलग है, फिर फोरहेड किसी का कैसा दिखता है, किसी का कैसा दिखता है, हमारा फेस तो अलग अलग चीजों का एक पूरा प्रॉपर मैप बना लेता है। कहाँ पे बल्ज है, कहाँ पे क्या कहते हैं आपका डिप है, इस तरीके से एक उसने पूरा का पूरा स्कैन करके पूरा मैप बना लिया। तो उसे एक्चुअली आपकी शक्ल नहीं पता होती, उसे इस तरीके का एक मैप पता होता है। उसके बाद होता क्या है, हर बारी जब आपने अनलॉक करना है, उस चीज को वेरीफाई करना है, तो जब आप फेस आगे करते हो तो वो इसी मैप से कंपेयर करता है कि जो मेरे पास आउटलाइन है क्या उसी आउटलाइन से ये बिल्कुल सेम है या अलग है। अगर तो वो सेम हुआ तो वो चीज फेशियल रिकॉग्निशन काम करती है, नहीं तो नहीं करती। ठीक है, <clears throat> क्लियर है? तो इस तरीके से आपकी फेशियल रिकॉग्निशन। अब देखो फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी, ये जो मैंने आपको टेक्नोलॉजी बताई है जहां पे सेम फेस का डेटा स्टोर किया गया है और उसी फेस को बार-बार मैच किया जाता है, इसे कहते हैं one ratio one technology. One ratio one का क्या मतलब है कि देखो जो डेटा स्टोर था उसी के अगेंस्ट एक ही फेस को कंपेयर करना है, उसी फेस का सर्च कर रहा है ना वो, पर जब आपकी गवर्नमेंट्स फेशियल रिकॉग्निशन की टेक्नोलॉजी को यूज करती हैं क्रिमिनल्स को ढूँढने के लिए, तो होता क्या है कि देखो गवर्नमेंट के पास पूरा का पूरा क्रिमिनल्स का डेटाबेस है। अब इस डेटाबेस के अगेंस्ट एक फेस को सर्च करना है, ठीक है। अब ये जो फेस है तो ये वन रेशियो एन हो जाता है, ठीक है, वन रेशियो एन हो जाता है कि एन नंबर ऑफ फेसेस से कंपेयर करके मैच आएगा। इसमें क्या होता है फिर जब ये वन रेशियो एन होता है, इसमें हमेशा प्रिडिक्टेबिलिटी स्कोर आता है कि ये सत्तर परसेंट मैच है, ये एट्टी परसेंट मैच है, ठीक है, ऐसे करके मैचेस आते हैं। क्योंकि देखो हर जगह एक डिजिटल मैप बन रहा है, अब वो मैप कई लोगों के फेस मिलते जुलते भी तो होते हैं, तो कई बारी ये इस तरीके से आपके आइडेंटिकल बस स्कोर बताता है कि ये फीचर इसका इससे मैच करता है, ये फीचर इससे मैच करता है, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा लोगों के लिए प्राइवेसी कंसर्न भी बन जाता है कि सरकार जहाँ पे हमारे फेस स्कैन ले रही है, रेटिना स्कैन ले रही है, सब कुछ ले रही है, तो वहाँ पे हर चीज, अब आधार के अंदर तो ये सारा डेटा है। अब सरकार दो डिक्लेयर ये किया गया है कि कभी भी आपके आधार के डेटा को ऐसे यूज नहीं किया जाएगा, पर किसी को पता थोड़ी है कि कैसे यूज किया जाएगा, ठीक है। तो इस कारण ये कई बार रिपोर्ट्स आई हैं कि सरकार ने आधार के, मतलब ये रिपोर्ट्स आई हैं, सरकार ने नहीं क्लेम किया कि सरकार आधार के डेटा का यूज करके भी कई दंगों में क्रिमिनल्स ढूँढने की कोशिश कर रही है। और इसकी एक और बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम साबित होती है, कई बार ये जो स्कोर आते हैं ना, इसके बेसिस पे पुलिस अरेस्ट तो कर लेती है, देखो क्योंकि पुलिस का काम आसान हो जाता है, पुलिस अरेस्ट कर लेती है, पर कई बारी फेशियल रिकॉग्निशन जो होता है ना वो गलत भी होता है। कई बारी जो एक्चुअल फेस है वो परसेंटेज में शो ही नहीं होता और किसी और इस पर्सन का फेस ऐसे मैच खा जाता है, उस पर्सन को उठा के जेल में डाल देते हैं। ये बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज में हुआ है, हमारे यहाँ पे कोई ऐसा बड़ा केस बन के नहीं आया, पर दुनिया भर में इसके एग्जाम्पल्स हैं। चाइना तो इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। चाइना तो फेशियल रिकॉग्निशन इस हद तक यूज करता है कि तुम्हारे फेस पे एक्सप्रेशन क्या है, मतलब उन्होंने जगह जगह हर शहर में कैमरे हैं उनके, जो उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से अपना सिस्टम क्रिएट किया है कि किसी पर्सन के फेस पे एक्सप्रेशन कैसे है, उस एक्सप्रेशन से वो ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि ये पर्सन आज कोई क्राइम कमिट करेगा या नहीं करेगा, और उस बेसिस पे वो अरेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो उनका कहना है कि क्रिमिनल्स के फेशियल एक्सप्रेशन ही अलग होते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली वो गलत भी हो सकता है एआई तो, पर ये सारी की सारी चीजें, ये सबसे पहले नाइनटीन सिक्सटीज के करीब ये टेक्नोलॉजी आनी शुरू हो गई थी और विद टाइम ये एडवांस होती गई है, और ज्यादा फीचर और ज्यादा एक्यूरेसी।
और अब बहुत सारी जगहों पे इसे यूज भी किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है second current affair solar power in India के बारे। इंडिया के अंदर जो सोलर एनर्जी है उसके बारे आपका करंट अफेयर। तो सोलर पावर, देखो इंडिया का खास फोकस है कि हम अपनी कंट्री के अंदर सोलर एनर्जी और बढ़ा सकें। इसका एक खास कारण है, हमारी कंट्री को अगर आप देखोगे, जो हमारी कंट्री का सारा का सारा मैप है, <clears throat> हमारी कंट्री को अगर आप हाफ डिवाइड करते हो, यहाँ से सेंटर से लाइन निकलती है, ये लाइन निकलती है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन बिल्कुल centre of the centre of India निकलती है, ठीक है। तो ये जो लाइन है इसके कारण हमारा जो सदर्न पार्ट है ये सारा का सारा ट्रॉपिकल एरिया में पड़ता है। ट्रॉपिकल एरिया अर्थ पे वो एरिया माना जाता है जहाँ पे आपकी मैक्सिमम सनलाइट अवेलेबल है, ठीक है। और बाकी भी कोई ट्रॉपिकल एरिया से इतना दूर नहीं है कि बाकी का सनलाइट से कोई बहुत ज्यादा दूर हो। तो हम एक बहुत ही वेल पोजिशन्ड हैं। ट्रॉपिक और ऊपर वाले एरिया को हम सब ट्रॉपिकल कह देते हैं क्योंकि बस ट्रॉपिक के बिल्कुल बाहर ही है। तो, तो हमारे यहाँ पे एक ऐसा एरिया बन जाता है पूरे इंडिया का जहाँ पे हमारी सन की अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी है। हमारे ज्यादातर दिन क्लियर होते हैं तो हमें सनलाइट अच्छी खासी आती है, सन हीट भी बहुत प्रोवाइड करता है, तो ऑब्वियसली अच्छे खासे आपके सोलर पैनल काम कर सकते हैं। तो इंडिया इसकी तरफ खास फोकस कर रहा है। हम अभी तक 61.6 गीगावाट सोलर पावर एनर्जी लगा चुके हैं, ठीक है। जो हमारा टारगेट था हम ऑब्वियसली उसे नहीं अचीव कर पाएँगे। हमारा टारगेट 2022 के एंड तक सिर्फ सोलर एनर्जी 100 गीगावाट्स लगाने का था, ठीक है। हमने अपने टारगेट जो रखे थे तो अभी हम सिर्फ 61 पे पहुँच पाए हैं अक्टूबर तक, ज्यादा से ज्यादा 70 तक पहुँच जाएँगे तो हम इस टारगेट को नहीं मीट कर पाएँगे, ये हमने पहले ही डिक्लेयर कर दिया है। अब हमारा टारगेट 2030 तक है। हमने नए टारगेट्स जो हैं 500 गीगावाट ओवरऑल हमने क्लीन एनर्जी की तरफ शिफ्ट करना है, वो सारे टारगेट हम किसी और दिन पढ़ेंगे, ठीक है। <clears throat> तो हमने ओरिजिनली 2022 के लिए सिर्फ 20 गीगावाट का टारगेट लिया था, जो बहुत पहले ही अचीव हो गया। फिर हमने 2015 में 100 गीगावाट सोलर एनर्जी का टारगेट ले लिया था, पर कोविड के कारण पहले हम बिल्कुल शेड्यूल पे चल रहे थे, पर जो कोविड के बीच में साल गए वेस्ट, दो साल वेस्ट हो गए, उसके कारण हम अब शेड्यूल से पीछे हो गए हैं, ठीक है। पर वन ऑफ द बिगेस्ट जो रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स इंडिया में आने वाले टाइम में बनने वाला है वो सोलर ही है, ठीक है। सबसे ज्यादा पहले विंड ही है, अभी मतलब सबसे ज्यादा विंड चल रहा है, पर विंड थोड़े ही टाइम में अब पीछे रह जाएगा और तीन चार सालों में, और सबसे बड़ा जो रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स है वो सोलर होने वाला है। सोलर एनर्जी के लिए बहुत सारे सोलर पार्क्स बनाए जा रहे हैं जहाँ पे बहुत बड़ी जमीन के ऊपर सोलर पैनल्स लगा के उन्हें चलाया जा रहा है। प्लस आपकी बिल्डिंग्स के रूफटॉप्स के ऊपर सोलर, इस तरीके से ये सब कुछ, ठीक है। तो इस कारण अब देखो सोलर एनर्जी अपने आप में दो तरीके की होती है, एक होती है ग्रिड कनेक्टेड और एक होती है ऑफ ग्रिड। इन दोनों चीजों बारे बता दूँ। ग्रिड कनेक्टेड होता है कि देखो जो आपके बिजली की तारें बिछी हुई हैं, आप अपने घर से इन बिजली की तारों को डिस्कनेक्ट नहीं करवाते हो, ये बिजली की तारें ये सब कुछ आपके कनेक्टेड रहती हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि बेसिकली जब भी आप मतलब आपने घर के ऊपर सोलर पैनल भी लगवा लिए, तो बात क्या है कि जब भी आपने बिजली प्रोड्यूस करनी है, कुछ भी करना है, आप सोलर पैनल से कर रहे हो, पर जिन दिनों में आपकी बिजली नहीं प्रोड्यूस हो पा रही, मतलब सोलर पैनल नहीं काम कर रहे, आप ग्रिड से भी बिजली खींच सकते हो। तो इन्हें कहते हैं ग्रिड कनेक्टेड सोलर पैनल्स। वहीं पे दूसरी साइड है आपके ऑफ ग्रिड। ऑफ ग्रिड का मतलब होता है जो मेन इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई से जुड़े ही नहीं हुए, तो जहाँ पे जिन दिनों में सोलर एनर्जी नहीं अवेलेबल, ग्रिड में देखो क्या होता है, अगर आपके पास एक्स्ट्रा बिजली बन रही है, लेट्स सपोज आप घर पे नहीं यूज कर रहे हो, ये सारी बिजली ना ग्रिड में चली जाती है और आपके बिल में एज प्लस ऐड हो जाता है कि बिजली बोर्ड आपको पैसे देगा। वहीं पे दूसरी साइड पे जो ऑफ ग्रिड है, ऑफ ग्रिड में ऐसा कुछ नहीं होता, ऑफ ग्रिड में कोई कनेक्शन नहीं होता, ये बिल्कुल एक स्टैंड अलोन किसी घर पे लगा हुआ सिस्टम है। यहाँ पे क्या होता है कि सब कुछ आपकी एक बैटरी से कनेक्टेड है, बस जब तक जितने सोलर पैनल है वो इस बैटरी को चार्ज कर रहे हैं, ये जो बैटरी है ये सारे घर को पावर कर रही है। जैसे ही अगर बाई चांस लेट्स सपोज बहुत सारे दिन ऐसे निकलते हैं कि आपका क्लाउडी रहा बहुत सारे दिन और आपकी बैटरी खत्म होगी, सोलर पैनल नहीं चार्ज कर पाए इसे, तो बस बिजली एक बारी के लिए बंद हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद एक initiative one sun one world one grid, ये एक इनिशिएटिव है। इसका क्या, ये ना इंडिया की तरफ से शुरू किया गया इनिशिएटिव है, मतलब इंडिया की तरफ से जो एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी इंटरनेशनल, शुरू किया गया ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव या one sun one world one grid. देखो एक सिंपल सी इसके पीछे थिंकिंग है कि दुनिया में कहीं ना कहीं किसी टाइम पे तो सन होता ही है। ऑब्वियसली सारी दुनिया में अगर अर्थ रोटेट कर रही है कहीं ना कहीं तो डे टाइम होगा, अगर बाकी जगहों पर रात भी है। अगर हम सारी दुनिया की बिजली की जितनी भी ग्रिड्स हैं इन सबको कनेक्ट कर सके, ग्रीन ग्रिड्स को, यानी कि सारा रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है, तो जितनी भी सोलर पावर है सारी दुनिया की सोलर पावर को अगर हम एक साथ कनेक्ट कर सकें, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि लेट्स सपोज जब हमारे यहाँ पे रात है तो ऑब्वियसली वर्ल्ड के दूसरी साइड पे रोशनी है, तो वहाँ पे बिजली प्रोड्यूस हो और बाकी सारी दुनिया को सप्लाई हो जाए। जब हमारी साइड पे डे आए, हम उस सारे ग्रिड में बिजली सप्लाई करना शुरू कर दें और जहाँ पे रात है वहाँ पे सप्लाई, तो ऑब्वियसली कहीं पे वेदर खराब भी होगा पर बाकी जगहों पे अच्छा होगा, तो बिजली अपने आप बनती रहेगी। तो एक ये बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, इसे इंडिया, फ्रांस, यूके मेन ये तीन कंट्रीज प्रमोट कर रही हैं, पर इसके अलावा हम, हमारा जो अभी प्रेजेंटली इंडिया की, बिकॉज ये द्वारा लेड इनिशिएटिव है, हम अपने आसपास की जो कंट्रीज हैं भूटान, बांग्लादेश, नेपाल और म्यांमार, इन चारों कंट्रीज के साथ इंडिया मिलके इस टाइम ये ग्रिड को कनेक्ट कर रहा है। इंडिया ऑलरेडी भूटान, बांग्लादेश, नेपाल और म्यांमार को बिजली बेचता है, तो हम अब वहाँ पे ग्रीन ग्रिड भी क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पे सोलर एनर्जी ये सारी की सारी एक्सचेंज होने लगे। ऑब्वियसली फिर ये धीरे धीरे हम सारी दुनिया में कनेक्शन कर पाएँगे। थर्ड करंट अफेयर है आपका कोलार गोल्ड फील्ड, ठीक है, इसके ऊपर मूवी बनी हुई है केजीएफ, पर ये केजीएफ बारे नहीं है current affair. So basically India क्या प्लान कर रहा है, देखो इंडिया के अंदर गोल्ड की डिमांड लगातार बनी रहती है, पर गोल्ड के जो इंपोर्ट हैं, हमें ज्यादातर गोल्ड ना बाहर से मंगाना पड़ा, तो ज्यादातर गोल्ड बाहर से आता है, ठीक है, बहुत स्मॉल क्वांटिटीज में है गोल्ड। तो ये जो बाहर से इंपोर्ट होता है ऑब्वियसली इसके लिए सरकार को डॉलर्स में पैसे चुकाने पड़ते हैं, ठीक है। तो इंडिया एक बहुत ही पुरानी जो इंडिया में माइन रही है, देखो कोलार आपका जो एरिया पड़ता है ये कर्नाटका में पड़ता है। यहाँ पे आपके ब्रिटिश एरा के टाइम से ना यहाँ पे माइंस एग्जिस्ट करते हैं, ब्रिटिश भी, और इवन ब्रिटिश से पहले जो आपके चोल एम्पायर था वो भी यहाँ से गोल्ड निकालते थे। तो कर्नाटका गोल्ड के लिए फेमस रहा है और उसमें कोलार गोल्ड फील्ड बहुत फेमस रहे हैं। इवन ब्रिटिश ने यहाँ पे आके माइंस लगाई थी और यहाँ पे माइनिंग वो करते थे, पर 20 साल पहले इन माइंस को बंद कर दिया गया था, क्योंकि बात क्या थी कि हमारे पास उस टाइम पे टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं थी कि और जितना वहाँ पे गोल्ड बचा हुआ है ना उसे निकालने के लिए, क्योंकि वो बहुत डीप हो गया था। अब उतनी डेप्थ से निकालने के लिए हमारे पास कोई नई टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं थी, तो कोलार माइंस को बंद कर दिया गया था 20 साल पहले। अब इन फील्ड्स को दोबारा से शुरू करने की बात चल रही है, क्योंकि अब हमारे पास टेक्नोलॉजी भी अवेलेबल है और यहाँ से 50 मिलियन टन निकालने का सरकार कॉन्ट्रैक्ट जारी करने वाली है कि यहाँ से ये गोल्ड निकाला जा सके, ठीक है। तो इस तरीके से कोलार गोल्ड फील्ड फिर से एक्टिव की जा रही है। नेक्स्ट जो आपका करंट अफेयर है वो है स्टेम सेल बारे। स्टेम सेल क्या होते हैं? देखो स्टेम सेल आपकी बॉडी के लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, ठीक है। स्टेम सेल्स जो हैं ये आपकी बॉडी के अंदर अनडिफरेंशिएटेड और पार्शियली डिफरेंशिएटेड सेल के तौर पे एग्जिस्ट करते हैं। अब ये क्या होते हैं, देखो आपकी बॉडी के अंदर।
कोई भी जो ऑर्गन बनना है उससे बनाने के लिए सेल्स चाहिए। अब सेल्स यूजुअली जो होते हैं ना वो हमेशा टर्मली डिफरेंशिएटेड सेल्स होते हैं जो एडल्ट्स में होते हैं। इसका क्या मतलब होता है, देखो हमारी बॉडी के अंदर अगर लेट्स सपोज किडनी है, किडनी की लगातार सेल्स रिफ्रेश हो रहे हैं, तो पुराने सेल्स अगर डाई डाउन कर रहे हैं, उन्हें बनाने के लिए जो नए सेल्स आ रहे हैं ना वो ऑलरेडी डिटरमाइंड है कि किडनी में जाके ही लगेंगे। पर अब कई बारी बहुत ही क्रिटिकल डिजीज हो जाती है जहां पे हमारी बॉडी सेल प्रोड्यूस करना बंद कर जाए या बहुत कम क्वांटिटी में करे, तो ऑब्वियसली बहुत ही सीरियस इफेक्ट हो सकता है या कोई ऑर्गन फेलियर हो, कुछ भी हो। तो यहाँ पे आपके जो स्टेम सेल हैं वो बहुत काम आ सकते हैं। ये ना अनबॉर्न चाइल्ड या जस्ट आफ्टर बर्थ अगर निकाल लिए जाएं और उन्हें स्टोर कर दिया जाए, ये बहुत बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं पूरी लाइफ के लिए। क्योंकि अगर जस्ट बर्थ के टाइम हमारी बॉडी में ऐसे बहुत सारे सेल होते हैं जो किसी एक ऑर्गन को डिफाइन नहीं किए होते कि ये आगे चल के कौन से ऑर्गन बनेंगे, अगर वो सेल निकाल के रख लिए जाएं, उन सेल्स को स्टेम सेल कहते हैं। इसका बेनिफिट क्या होगा कि लेट्स सपोज कल फ्यूचर में जाके उस पर्सन को किसी भी चीज की प्रॉब्लम आ गई, लेट्स सपोज लिवर की प्रॉब्लम आ गई, अब उसे नया लिवर लगाना पड़े तो आर्टिफिशियली उस पूरे लिवर को ग्रो किया जा सकता है उन सेल्स को बस कमांड देके कि वो लिवर बनने लग जाए, तो उसी बॉडी का ऑर्गन के तौर पे वो लिवर बन जाएगा। देखो लिवर ट्रांसप्लांट्स भी होते हैं, सब कुछ होता है, पर बात क्या है कि अगर कोई ट्रांसप्लांट करवाता है उसे उसके बाद मेडिसिन खानी पड़ती हैं ताकि बॉडी उस ऑर्गन को रिजेक्ट ना कर दे, क्योंकि वो बाहर से अलग से लगवाया गया है, किसी और बॉडी, किसी और पर्सन का ट्रांसप्लांट हुआ है। अगर अपने ही सेल से लिवर जनरेट होगा, उस पर्सन को बाद में इस चीज का डर नहीं होगा कि उसकी बॉडी इस ऑर्गन को रिजेक्ट कर देगी, क्योंकि वो सेम डिजाइन का होगा, उसी के सेल्स नहीं तो बनाया वो, तो इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो करंट अफेयर है, लास्ट अग्नि फाइव मिसाइल को टेस्ट लॉन्च किया है, इसकी जो रेंज है वो 8000 किलोमीटर के करीब रेंज है। ये थ्री स्टेज रॉकेट होगा, तीन स्टेजेस में लॉन्च होगा, ठीक है। ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। देखो अग्नि सीरीज जो पूरी है ये इंडिया की टॉप सीरीज है न्यूक्लियर वेपन्स की। यहाँ से न्यूक्लियर वेपन्स सबसे टॉप यहीं से लॉन्च किए जाते हैं, मतलब अगर जरूरत पड़ी तो। अग्नि वन से लेके हम लगातार रेंज बढ़ाते जा रहे हैं, तो अग्नि फाइव की रेंज ऑलमोस्ट 8000 किलोमीटर है, यानी कि ये सारे के सारे चाइना को अब कवर करता है। तो चाइना के पास पहले ही ऐसे वेपन थे जो सारे इंडिया के अंदर कहीं पे भी न्यूक्लियर ब्लास्ट करवाना वो करवा सकते थे। अब हमारे पास भी सेम रेंज सेम चीज तैयार हो गई है कि हम भी चाइना के ज्यादातर सारे एरिया में स्ट्राइक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी उस मिसाइल के बारे था और ये थे आपके आज के करंट अफेयर्स।